आज हम एक वीकली डिडिंग करने चाह रहे हैं कैंसर साइन के लिए जिसमें हम देखेंगे कि आने वाला हफ्ता आप सब लोगों के लिए क्या चेंज इतले के आ रहा है एक जेनरल डिडिंग है और अगर आप पहली बार चैनल पे आ रहे हैं आए वलकुम यूँ चैनल को सब सब्सक्राइब करने बिलकुल मत भूलिये और बाकी की डीडियल्स अपॉइंट्मेंट के लिए स्क्रीन पर आ रहे हैं आप चेक आउट कर सकते हैं और यस डेली डारो डिडिंग के लिए आप हमें इंस्टा पे और फेस्बूक पे फॉलू कर सकते हैं उसका लिंक नीचे दिया हुआ है सो लेट्स बिकेंड रीडिंग और पॉजिटिव नोट और कैंसर देख लेते हैं कि आप सब की लिए ओवराल इनर्ची क्या है चाहे वो रिलेशन्चिप हो या कारियर हो वट कें यू एक्सपेक्ट इस कमिंग वी पॉजिटिव वर्क आउट कम्स सो जिस च वर्क प्लेस हो जाहे वर्क प्लेस हो घर हो एनिधिंग तो एफट सुट करते चाहिए चाहिए मेजर परचीस यू और इंवेस्टिव यंथे संधिंग इंवेस्टिव तो जोड़ेग रिखे ना चाहिए तो फॉजिटिव ब्लॉटिव ने पान देख अर आप कुछ blossom and become stronger, कुछ रिष्टे चूट से हैं, कुछ रिष्टे नए बनते हैं, ठीक है, इसी का नाम जुंदगी है, और मुझे ऐसे लगता है कि और जादा आपकी लाइफ में stronger connections की जगा बन रही है, romance, love is set to sizzle, the chance of romance is high for those seeking a connection, okay, so if you are looking for a romantic connection, romance is on the horizon, single है, double है मेरा कहने का मतलब है कि relationship में है, I think it's about a relationship or a romance, okay, की couple भी है, तो romantic, you know romance is on the horizon, okay, twist and turns, carefully made plans, oh, so अगर आप कुछ बड़ा सोच समझके बैठे हैं, की अपनी life will plan तो angels कह रहे हैं, की don't plan something comes naturally in your life, so go with the flow, ठीक है न, चलिए ये तो हो गया, overall energy, अब हम लव लाइफ की बात कर लेते हैं, what can you expect for the coming week, for all you lovely and salians, okay, so love life में अभी situation क्या है, oh, so यहां पर हमारे पास एक वो conflict दिखाई दे रही है, there is some conflict going on in this connection, okay, five of sorts, it's not a very good card, actually, it's not at all good, I think it's about a conflict, maybe it's about, या तो आप पूरे focus दे अपने काम को लेके, जो भी है relationship, it's not five, sorry, I'm so sorry, I don't know why I said five of sorts, seven of sorts, it's about sneaky, it's about manipulation, it's about relationship में situation ऐसी बनी हुई है, स्थिथी ऐसी बनी हुई है, कि आप सोच रहे हैं, अरे ये क्यों मुझे देख रहे हैं, अरे ये क्यों मेरे तरफ आ रहे हैं, अरे आया ये वाई, why I am liking this person, you know, sneaky, manupilating, ऐसी सिचुएशन बनी हुई है, और आपको समझ नहीं आ रहे हैं, how to deal with it, okay, ऐसी सिचुएशन है, और मेभी समबडी रणिंग अवे, कुछ के लिए हो सकते हैं, it's about a new connection, ठीक है, और, I don't know, maybe you are thinking that way, चलिए, थोड़ा आप detail में देख लेते हैं, तो देखे, एक तरफ आप आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है, और दूसरी तरफ आप जगल भी कर रहे हैं, इधर, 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 जगलिंग सिचुवेशन, आपको समझ नहीं आ रहे हैं, what to do, आपका दिल कुछ और कहता है, दिमाग कुछ और कहता है, एक बर कहता है कि, हाँ, आप आगे बढ़ जाएं, खतम कर दे इसको, और एक बर होता है, इधर, इधर उतर, भटका राएं, कि क्या करें, आपको लगता है, इधर, इसको परक्षिय के बर्वोट आपका रहे, लेकिन, आपको समझ नहीं आ रहे हैं, कि इस चिप्रॉटुन का क्या करें, धिक है, हाँ, ये चीज़ हमें दिखाय रहे हैं, on the other hand, आपके पार्टनर है, they seem to be very positive, ठीक है, and my god, this connection seems to be like a twin connection, or maybe it's about like a typically like a spiritual connection, you are dealing with, there is somebody, you know, around, आपको भी शायदी है मैसूस होता होगा, कि बड़ी intense synergy है, this connection में, this person is wondering, maybe आपके लिए उनके मन में कोई positive feeling है, कोई है, जो आपमें इंट्रस्टेड है is cancerian, whether it's new, old, हमें नहीं बता, but yes, ठीक है, but एक चीज है, अंदर है, शायद उनके डर है, ठीक है, उनको भी समझ नहीं आ रहा, what to do, क्या ये right decision होगा कि नहीं होगा, and maybe हो सकता है कि ये person आप से दूरी पे है, distance, you know, you can't talk, you can't see each other, or maybe stuff like that, कुछ हो सकता है, but there is a positive shift around this person, ठीक है, क्या चाहते है ये person आप से, I mean, there is, मैं आपको बोला ना, wandering, अभी भी वो, इस चीज को लेके, वो wonder कर रहे है, ठीक है कि क्या करें, और आगे भी ये ये चीज लग रही है, कि just loops, you know, it's like a loop, but maybe, there is, बहुत सारे maybe हैं, but yes है, कि yes, कुछ stability तो आई है, कुछ तो हुआ है, I don't know, maybe a change or a shift, हो सकता है, लूप में ये चल रहा है, but yes, definitely, कुछ तो हुआ है, जो की, थोड़ा सा different है, now, जो लोग totally single है, I think you may hear from somebody, message or a call, हो सकता है, वो आपके ओपर है कि आप उसको receive करते हैं, क्या करते हैं, because we are getting like three of souls energy here, हो सकता है, कि सभाहोट, कि आप शायद विच्वासना कर पा हैं, हो सकता है कि ये person already third party में हो, कोई आपको reach out कर रहा है, but definitely you may not be interested, शायद ये energy हो सकते है, ठीक है, चलिए, और what else, अब, ये तो हो गई आपकी love life, ये हो गई आपकी situation, what you need to work upon, energy wise, है कर हम बात करें, कि आपको, किस तीज पर work करने की जरूएत है, चाहे है बो relationship or your career हो, oh, so worry, I am learning that worry doesn't change any outcome, okay, wow, so अगर अभी ही तक आप सिर्फ चिंता, चिंता, चिंता कर रहे थे, और आपको ये समझ आ जानी चाहिए, angels कह रहे हैं कि समझिये, कि चिंता करने से कुछ नहीं होता, ठीक है, relationship में कुछ चेंज नहीं होता, करियर में कुछ नहीं चेंज होता, चिंता से कुछ में होता, चिंतान से होता है, okay, yes, चिंतान मेंस, like, it's about, of course, you know, चिंतान का मतलब होता है, you know, of course, आप अपने, like, believe, you know, believing in something, और तेकिंग, आप जिनको भी मानते हैं, ट्रस्ट करते हैं, universe में, भगवान में, जिसमें भी divine में, ठीक है, I am attracted to those people who serve my higher good, तो आप ये मान के चलिए, कि आप ऐसे ही relationships को attract करते हैं, जो आपके लिए अच्छे हैं, जब आप ये रोज बोलेंगे, रोज बोलेंगे, I am attracted to those people who serve my higher good, ठीक है, इसको बार-बार repeat कीजे, इसको बार-बार repeat कीजे, अब इससे क्या होगा, कि actually में आप ऐसे लोगी attract करेंगे, जो आपके लिए अच्छे हैं, जो आपकी life में, आपके soul purpose पे आगे बढ़ते हैं, तो फिर ये thought out हो जाए, ये जो problem है, जो आप दील कर रहे हैं, automatically you will connect with people, you will start connecting, पर भागना बंद, ignore करना बंद, defensive होना बंद, easy, it's going to be very easy, you know, ओके, चलिए, ये तो हम डिवाइन पे छोड़ देते हैं, अब आगे की हम बात करेंगे, what about your career, करियर-wise आप थो एक्सपेक्ट कर सकते हैं, in the coming time, of course, okay, so career-wise, I think, हार तो आप भी नहीं मान रहे हैं, and of course, आपके फेवर में कुछ हो सकता है, it's about something in your favor, okay, और हो सकता है, जब आप हार नहीं मनते हैं, जब आप आप कर रहे थे, in terms of career, you will be quite content, ठीक है, happy, finally, आप वो उस energy में से, king of source वाली में, you are coming to that point, where you will be content, maybe it's about a new job, maybe it's about a new task, or anything, but आप happy, आप happy दिखते हो, मज़ नजर आ रहे हैं, और मैं खुश हो, ठीक है, चलिए, क्या guidance है, for all the concerns, हाँ, तो मैं बता रही थी, यह new opportunity हो सकती है, कुछ favor में आपके हो सकते हैं, आपके बहुत साप से कुछ हो सकते हैं, आपको extra favors मिल सकते हैं, in any way, अच्छी बात है, क्या guidance है, beyond illusion, keep yourself happy, keep yourself light, it's a long journey, ठीक है, उतार ठीड़ा आते रहते हैं, but I think it's about enjoy the success, ठीक है, और मुझे ऐसा लगता है, कि finally it's about कि, क्या बोलू मैं, कि जब आप happy, जब आप थोड़ा सा भी happy feel करते हैं, positive, angels कहना चाहरे हैं, कि come out of this zone, इसमें से बाहर निकल के, ठीक है, जब आप एक चीज को experience करते हैं, तो फिर सब कुछ वैसा ही होता है, जो आपने सोचा भी नहीं होता, beyond illusion का card आ रहा है, ठीक है, आप दो cards में difference देखिए, इधर ये person कितना light है, कितना happy है, कितना content है, because it's like a spiritual awakening, शायद हो सकता है, उस चीज को अभी तक आप avoid कर रहे थे, और इधर देखिए, so much of crowd, गुसा, जगड़ा, अपने मन में बहुत सारी बाते, पुरानी बाते, ठीक है, तो जब आप इस से, इस पर आते हैं, तो आपकी life में क्या आता है, ये, success, ठीक है, it's about inner success, it's about outer success, inner success का मतलब क्या होता है, उपलग दी, ठीक है, कि अपने ही आप में, जो आपके problems से, जो issues से उनके उपर, काबू पाना, जो, bad habits or anything, ठीक है, whatever, जो भी आप, आपको लग रहा था, कि yes, you have to let go, आपको वो let go करने की जरूवाद है, finally, it's going to happen, आपको, इस zone से, इस zone में आने में time लगता है, और angels जाते हैं, कि आप इधर से इधर, इधर आ जाएं, ठीक है, जल्दी ही आ जाएंगे, so this is what we are getting for all you people, I hope आपको reading पसंद आई हो, और हमें comment करके पताएं, कैसी लगी, we'll see you next time, till then take care,